Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और उम्मीद पे ही दुनिया है कायम। जैसे कि मैं हमेशा कहती रहती हूँ, तो गाइज आज मैं कोई भी ब्लॉग नहीं लेकर के आई हूँ, ना ही मैं कोई रिक्वेस्टेड video लेकर के आई हूँ। आज का जो video है वो हर उस नए यूट्यूबर को पूरा वॉच करना चाहिए जो कि अभी अभी नए आए हैं, जिन्होंने अभी अभी यूट्यूब पे अपना चैनल बनाया हुआ है। जैसे कि मैं भी एक न्यू यूट्यूबर हूँ, तो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और मैं इस video में क्या लेकर के आई हूँ वो आपको आगे पता चल जाएगा, तो प्लीज़ video को बिल्कुल स्किप ना करें और फुल वॉच करने की कोशिश करें। तो गाइज आज का जो ये video है वो मैं कुछ ऐसी आपको टिप्स देने के लिए आई हूँ जिसको मतलब हम लोग क्या होता है ना, हम जैसे मैं भी जब मेरा टाइम था, मतलब कि टाइम का मतलब ये हो गया कि जब हम लोग आते हैं, अपना चैनल बनाते हैं, हम अपने वीडियोस डालते हैं और हम लगे होते हैं, एक दौड़ में लगे होते हैं, हमें बस दौड़ करके जल्दी जल्दी अपने वन हज़ार मतलब वन के कंप्लीट करना होता है, एक हज़ार सब्सक्राइबर प्लस हमें चार हज़ार का, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना पड़ता है, ठीक है। तो उस पर हम लगे रहते हैं, हम आगे का नहीं सोचते हैं, उसमें हम भागते रहते हैं, भागते रहते हैं। किस लिए? क्योंकि हमें अपना मोनेटाइज करवाना होता है। अब बारी आती है यहाँ पे जब हमारा कंप्लीट हो जाता है तब हम आ जाते हैं अपने मोनेटाइजेशन पे। तो भाई मोनेटाइजेशन से पहले बहुत सारी बातें हमारे दिमाग में होती हैं, जैसे कि इतना डर हमारे, स्पेशली जो हम न्यू यूट्यूबर्स होते हैं, हमें हर एक चीज़ पे, जहाँ पे कोई वेरिफिकेशन की बात आ जाती है, जहाँ पे अपना चैनल रिव्यू में भेजने की बात आ जाती है, हम बहुत डर जाते हैं और डर के मारे हम कुछ ऐसे गलत कदम उठा लेते हैं जिससे जो काम हमारा बन रहा होता है ना वो भी नहीं बनता है। जैसे कि मैंने किया था, मैं अपनी अगर स्टोरी बताऊं तो जब मैंने मोनेटाइजेशन के लिए मतलब मेरा कंप्लीट हो चुका था पूरा चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम मैंने कंप्लीट कर लिया था। मैंने स्टार्ट लास्ट टाइम पे मैंने एलवी करी थी और उस एलवी पे मैंने जैसे कि सुशांत सुशांत का उस टाइम पे मर्डर हुआ था, तो मैंने वो सारी बातें कुछ कर ली थी एलवी में। उसके बाद पाकिस्तान सॉरी चाइना और इंडिया का जो वो झड़प हुई थी जिसमें काफ़ी सारे हमारे भारत के जो जवान थे वो शहीद हो गए थे, तो वो सारी बातें मैंने डिस्कस करी थी अपनी एलवी के अंदर। तो मुझे क्या कंफ्यूजन हो गई थी जब मैंने जाकर के ना, मतलब काफ़ी लोगों ने मुझे बोला, और कोरोना भी बहुत ज़्यादा तेज़ था उस टाइम पे, तो मैंने ना कोरोना की भी बातें करी थी जो कि हमें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी बातें मुझे पता नहीं थी, मैं सिर्फ एलवी करने के लिए बैठ गई थी और मैं एलवी करती रहती थी। एलवी में मैं ये सारे टॉपिक हमारे कोई ना कोई ऐसा होता था जो छेड़ता था और हम लोग बात करते थे उस पर, तो मुझे इतना नहीं पता था। तो उसके बाद क्या हुआ, जब बारी आ जाती है, जब हमें रिव्यू में भेजते हैं ना, तो उसके पहले किसी ने मेरे माइंड में, मतलब वही एलवी में ही किसी एक बंदे ने मेरे माइंड में ये डाल दिया कि वो पाकिस्तान से थे, उन्होंने मेरे दिमाग में ये डाल दिया कि ये जो आप मतलब ये कोरोना वोरोना की जो आपने बातें करी है ना, ये स्पैम हो जाता है अगर आप अपना डालते हो रिव्यू के लिए, तो इस पे कॉपीराइट नहीं, इस पे आपको स्ट्राइक मिल सकती है और मतलब आपकी ना जो मोनेटाइजेशन जब होगा उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो गाइज उसी टाइम पे मेरा दिमाग एकदम घूम गया कि मुझे ये नहीं पता था, मैंने अपनी जो रेगुलर मेरी एलवियाँ हो रही थी, उसमें मैंने कितनी एलवी में ये बातें करी थी, ठीक है? वहाँ पे मैं घबरा गई और घबराने के बाद मैंने क्या किया, अपना दिमाग यूज़ नहीं किया, दूसरे के दिमाग में मैं चल गई, अपना दिमाग मैंने यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया। तो यहाँ पे घबराना नहीं है गाइज़ आपको अपना दिमाग यूज़ करना है। आप ये सोचो यूट्यूब जो YouTube हमारी हर एक video पे जब भी हम अपलोड करते हैं, उसके पास जाती है, वो रिव्यू करता है, ठीक है? उसके बाद ही वो पब्लिक होती है। जब YouTube हमारी हर एक video पे नज़र रखता है तो कैसे ये पॉसिबल है कि वो हमारी एलवी पे नज़र नहीं रख रहा है, कितनों की एलवी रिमूव हो जाती हैं वॉयलेंस की वजह से रिमूव हो जाती हैं। कभी कभी होता है ऐसा, धोखा भी हो जाता है यूट्यूब से तो उसके लिए वो बोलता है कि अगर आपकी एलवी रिमूव हो गई है तो आप अगर आपको लगता है ऐसा कि नहीं, इसमें कुछ भी वॉयलेंस नहीं था तो आप मुझे मेल करिए, ठीक है? और आपकी एलवी वापस हो जाएगी। तो वो बोलता है, खुद से बोलता है तो वो हर चीज़ पे नज़र रखता है। तो ये हम कैसे सोच लेते हैं कि नहीं, मैंने एलवी में जो बातें करी हैं वो यूट्यूब को पता नहीं है, हम कैसे सोच लेते हैं। तो मैं भी घबराने की वजह से मैंने क्या किया था, आ, मैंने अपनी जब मैं रिव्यू के लिए भेज, मतलब मेरा हुआ नहीं था, होने वाला था, मैंने बिना किसी से सोचे समझे, सिर्फ अपने डर की वजह से कि पता नहीं क्या हो जाएगा, अपने डर की वजह से मैंने छः सात एलवी अपने डिलीट कर दिया। आप विश्वास नहीं करोगे, मैंने ढाई घंटे ढाई घंटे की एलवी करी हुई थी, अच्छा खासा मुझे डब्ल्यू टी मिला हुआ था, मैंने छः सात एलवी डिलीट कर दी कंटिन्यू की, जो मतलब मुझे लगा कि हाँ इस एलवी से मैंने बातें करी है, वो सारी मैंने एलवी डिलीट कर दी। मैंने ये नहीं सोचा कि यूट्यूब मेरी एलवी देखता होगा, अगर यूट्यूब को लगता कि इसमें कुछ खराब है, इसमें इन्होंने वॉयलेंस किया हुआ है, तो वो मेरी एलवी then and there ही खत्म कर देता, then and there वो रिमूव कर देता। मैंने ये नहीं सोचा। तो गाइज अगर आप भी न्यू यूट्यूबर हो तो इस स्टेप पे आप लोग इस तरह की गलती बिल्कुल भी ना करना। अगर कोई कहता है कि नहीं ये चीज़ गलत है, वो चीज़ गलत है, आप अपना माइंड लगाओ। अगर कुछ भी आपके, आपके अगर कुछ भी गलत होता है ना चैनल पे, तो वो then and there, मतलब अगर आपने video अपलोड किया है और अगर वो गलत लगती है तो वो तुरंत हट जाती है। अगर आपने गलत किया आपको स्ट्राइक आएगा, अगर आपने कॉपी किया तो आपको कॉपीराइट आ जाएगा, ठीक है। अगर उसको उसमें कुछ भी लगता है तो वो then and there काम करता है, वो बैठ करके देखता नहीं है यूट्यूब कि आप जब भेजोगे रिव्यू के लिए तब मैं कुछ करूंगा। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल घबराया मत किया करो और अपना दिमाग यूज करो। और अगर आपको भेजना है मोनेटाइज के लिए तो मेरे जैसे पागलपंती मत करना। आप जैसे मैंने किया था, मैंने अपनी एलवी डिलीट करी थी, उसकी वजह से मुझे कई दिन लग गए थे अपना डब्ल्यू टी कंप्लीट करने के लिए। तो मतलब छः सात दिन मुझे फिर से करनी पड़ी थी, तब जाकर के मेरा डब्ल्यू टी कंप्लीट हुआ था। उसके बाद जब मैं भेजने वाली थी अपना रिव्यू के लिए, तब भी मेरे दिमाग में बहुत सारी बातें, बहुत सारी मतलब इतनी घबराहट हो रही थी अंदर से। फिर मैं बहुत जब पूरा मैं सोच करके तीन चार दिन मैं डिस्टर्ब रही कि मैं कैसे भेजूं मतलब कोई मेरा चैनल चेक कर ले, मैंने दूसरों से बोला, कोई नहीं करता है उस टाइम पे। तो ये सब गलतियाँ आप मत करना, किसी को चैनल चेक करने की आपकी ज़रूरत नहीं है, आपका चैनल एकदम राइट होता है। अगर चैनल पे कुछ भी गलत होता है तो उसका उसका जो होता है, अगर गलत है तो वो आपको यूट्यूब खुद ही बता देता है, आपको स्ट्राइक मार देगा, आपको कॉपीराइट दे देगा, ठीक है? या अगर आपकी एलबी में कुछ गलत होगा तो वो उसे रिमूव कर देता है देन एंड देयर काम करता है, ठीक है? तो आप किसी के चक्कर में मत पड़ो कि मेरा चैनल चेक करो, ये करो, वो करो, अपना दिमाग लगाओ और भेज दो। डरो मत, डरने से कुछ भी नहीं होता। ये होता है हमारा फ़र्स्ट स्टेप। एडसेंस अकाउंट जब हम बनाते हैं मोनेटाइज होने के पहले, जब हम भेजते हैं रिव्यू के लिए, मोनो होने के लिए, उसके पहले हम एडसेंस अकाउंट बनाना होता है। एडसेंस अकाउंट पे आप जब बनाते हो तो हमेशा एक बात ध्यान रखो, जो एडसेंस अकाउंट आप बना रहे हो यही सेम चीज आपको जो आप एड्रेस दे रहे हो, जो आप अपना नाम लिख रहे हो, जो आप उसमें अपनी फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हो, जो जो आप उसमें कर रहे हो ना, वही आप जब आपका टेन डॉलर कंप्लीट हो जाएगा, जब आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, अपना आईडी प्रूफ अपना वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, उस टाइम पे वही चीज आपकी सेम काम आने वाली है और वही आपको सेम रखना है। तो आप ऐसा नहीं है कि एडसेंस अकाउंट आप जल्दी जल्दी में बना तो लो, फिर जब वेरिफिकेशन की बात आती है तो वहां पे आपका एड्रेस या नाम जो भी होता है वो चेंज हो जाए, ऐसा नहीं करना है गाइस। बहुत सोच समझ के ठंडे दिमाग से बनाना है आपको, ठीक है ना। तो वहां पे जो आप एड्रेस दे रहे हो एडसेंस अकाउंट बनाते टाइम, जो नाम दे रहे हो, नाम आपको अपना देना है, अपने चैनल का नाम नहीं देना है। और जो आप वहां पे अपना नाम दे रहे हो, जो भी आप वहां पे एड्रेस दे रहे हो, वही सेम चीज आपको जब आप वेरिफिकेशन के लिए भेजते हो तब आपको वहां पे देनी होती है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना। डर उसमें भी मुझे बहुत लगा था कि मैं किस तरीके से क्या करूंगी, लेकिन मेरा हो गया था अच्छे से, मेरा मोनेटाइज 24 घंटे के अंदर हो गया था। जब मैं पूरा थक गई ना चारों तरफ से, मैं मतलब सोच सोच के सोच सोच के मैं जब एकदम थक गई, तो जब मैं एकदम शांति से बैठी, मैंने कहा जो होगा देखा जाएगा। मेरे चैनल पे अगर कुछ खराब होता तो मेरा मुझे पहले से ही यूट्यूब की तरफ से कुछ ना कुछ तो पता ही चल जाता। मैंने यार किसी की नहीं सोची, मैंने भेज दिया और 24 घंटे के अंदर मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया था। पहली चीज तो ये मैंने आपको बता दी कि डरिए मत, घबराइए मत। अब बताऊं मैं आपको जिस वजह से मैंने ये video बनाया है। तो गाइस जब हमारे टेन डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं तब हम अपना चैनल सॉरी तब हम अपनी आईडी जो होती है उसको हम भेजते हैं यूट्यूब के पास में और वो वहां से वेरीफाई करता है। अब हम आईडी जो होती है ना अपलोड करने में बहुत सारी गलतियां कर देते हैं, तो वो गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो मैंने क्या किया था, अगर आप अपना वोटर आईडी कार्ड हो गया या पैन कार्ड हो गया, कुछ भी अगर आप उस पर अपलोड करते हो, आधार कार्ड नहीं मान्य है, आधार कार्ड नहीं एक्सेप्ट करता है यूट्यूब, तो आपको अपना वोटर आईडी हो गया, पैन कार्ड हो गया, या तो फिर पासपोर्ट हो गया, ठीक है। तो ये और ड्राइविंग लाइसेंस, चार चीजें होती हैं जो वो आजकल ले रहा है।
तो जब भी आप उसको अपलोड करते हो, पहले तो आप अपना पूरा एड्रेस चेक करो, एज इट इज़ होना चाहिए, उसमें आपका नाम होना चाहिए, आपका घर का पता होना चाहिए, पिन कोड होना चाहिए, शहर का नाम होना चाहिए, स्टेट का नाम होना चाहिए, हर चीज़ होनी चाहिए वहाँ पे, ठीक है। वो आप अच्छे से चेक कर लो। जब बारी आती है अपलोड की, तो गाइज अपलोड करने में घबराओ नहीं बिल्कुल भी और बिल्कुल भी डरो मत। ये काम आपको करना पड़ेगा, ये लास्ट स्टेप होता है। अगर आप इसको नहीं करोगे तो आपके चैनल बनाने का, आपकी मेहनत का कोई फायदा ही नहीं है। तो डरने से नहीं है। मैं भी बहुत ज़्यादा डर गई थी। मैंने कहा वेरिफिकेशन केवल तीन बार ही होता है, अगर फर्स्ट टाइम नहीं हुआ तो दूसरी बार, दूसरी बार नहीं हुआ तो तीसरी बार लास्ट होता है। ऐसा नहीं कि तीन की बाद, तीन के बाद होता नहीं है, बट बहुत सारी हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो हम यही कोशिश करें कि हमारा फर्स्ट बार में ही हो जाए, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो मैं भी बहुत डर रही थी। मैंने अपना जो पैन कार्ड का, मैंने अपना पैन कार्ड अपलोड किया था, मैंने बहुत सारी video देख डाली, बहुत सारी video देख डाली, और होता इतना इजी है ना, लेकिन मतलब हमारे अंदर जो डर और घबराहट होती है ना, उसकी वजह से हम लोग ये सब करते हैं। मैंने इतनी video देखी और जितनी हम video देखते हैं ना, उतना ही हम कंफ्यूज होते हैं। कोई किस तरीके से बता देता है, कोई किस तरीके से बता देता है, ठीक है, तो उतना ही हम कंफ्यूज होते हैं। तो मैंने फिर जाके जब मैंने बहुत सारी video देखी, फिर मैंने कहा चलो ठीक है, एक बार हम जाते हैं वेरीफाई नाउ पे क्लिक करते हैं, देखते हैं कैसा क्या ऑप्शन आता है। जब मैंने वेरीफाई नाउ पे क्लिक किया तो मेरा सेम जो मैंने एडसेंस अकाउंट में जो एड्रेस डाल रखा था वो मेरा वहां पे भी फिलअप था पूरा, तो उसमें मुझे उसमें कोई चेंज करना ही नहीं था। उसके बाद जब हम अपलोड पे जाते हैं तो गाइस मेरे हस्बैंड ने, मतलब मैंने देखा था कि स्कैन करके आपको डालना है, जो आपका वोटर आईडी है, जो भी है आपका पैन कार्ड वगैरह, आप उसे अच्छे से स्कैन करके डालोगे ना, तो उसमें क्या होता है, स्कैनिंग में क्या होता है, आपकी जो फोटो होती है, साथ में जो कोड होते हैं, साथ में जो, जो आपका नंबर होता है, वो सारा क्लियर आ जाता है एकदम। तो हमें स्कैन करके डालना होता है। अगर हम ऐसी फोटो क्लिक करके डालेंगे तो उतना साफ नहीं आता है। तो मेरे हस्बैंड ने बोला, मैंने उनसे बोला कि आप जाओ, मैंने एक video देख ली थी जिसमें उन्होंने बोला था कि आप ऐसा करो कि आप शॉप से जाओ, वहां से स्कैन करवा लो, उसके बाद आप अपलोड करो। तो मैं, मेरे दिमाग में बस यही बैठ गया था कि नहीं, घर पे हम चाहे कितना अच्छा स्कैन कर ले, स्कैन होने वाला नहीं, आपको शॉप जाओ, आप वहां से करा करके लाओ, मैं तो वही अपलोड करूंगी। ये मेरी जिद हो गई थी। जबकि मेरे हस्बैंड ने बोला ठीक है मैं घर पे ही कर देता हूँ, इतना अच्छा कर दूंगा। और उसका जो रेशियो होता है ना, मतलब जो आप जो पैन कार्ड अगर करते हो तो उसका जो रेशियो होना चाहिए वो 15 टू 19 से ज्यादा नहीं होना चाहिए बड़ा। और मैंने उतना ही, मतलब इन, मेरे हस्बैंड ने बहुत अच्छे से एकदम क्लियर आ रहा था उसमें, और मेरे हस्बैंड ने कर दिया था घर पे स्कैन करके मुझे भेज दिया था व्हाट्सएप पे। बट भाई मेरे दिमाग में वही चीज, क्योंकि मैं video देख के बैठी थी, मैंने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं, इसमें तो ऐसा नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा, वो नहीं आ रहा, आप दुकान जाओ और वहां जाकर के आप शॉप पे जाओ, वहां जाकर के आप इसको स्कैन करा के लाओ।
एट लास्ट में मॉर्निंग का टाइम था, फिर वो गए जा करके वहाँ से स्कैन करवाया। स्कैन करवाने के बाद में उतनी मेहनत भी करी, उसके बाद जब वापस भी आए, उन्होंने व्हाट्सएप पे दिया मुझे तो इतना गंदा वो स्कैनिंग इतना गंदा कि उससे तो कम से कम 20 गुना बेटर मेरे हस्बैंड ने जो घर पे किया था वो था। ठीक है? तो ये डर होता है हमारे अंदर जो हम लोग फालतू के काम कर बैठते हैं, जबकि सब कुछ ठीक होता है, अपने घर पे ही हम लोग कर लेते हैं, फिर भी हम लोग के दिमाग में डर होता है। तो फिर फाइनली मैंने गाइस सुबह में साढ़े ग्यारह बजे के आसपास मैंने अपना पूरा फिलअप कर दिया था। फिलअप तो मेरा ऑलरेडी था और जो अपलोड करना होता है, जो अपनी आईडी अपलोड करनी होती है, वो मेरे जो हस्बैंड ने किया था, स्कैन किया था और मुझे दिया मतलब व्हाट्सएप पे दे दिया था, मैंने वही वाला अपलोड कर दिया था। अपलोड हो गया। उसके बाद क्या हुआ, मैं अपने काम में लगी, क्योंकि साढ़े ग्यारह का टाइम था, उसके बाद मैं अपने काम में लग गई। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट दे रही हूँ, आप देखना कि मेरा जो वेरिफिकेशन है वो एकदम सक्सेसफुल हो गया है। 22 सितंबर को मैंने अपना वेरिफिकेशन के लिए कर दिया था और उसके बाद मतलब मैंने अपना घर का काम किया, मैंने खाना वाना बनाया, लंच किया, लंच करने के बाद मैं लेट गई। मैंने कहा मेल आएगा तो मुझे पता चल जाएगा, मैंने चेक नहीं किया। और कम मुझे शायद ऐसा लग रहा है कि एक या डेढ़ घंटे के बाद ही मेरा हो चुका था, मुझे मेल आ गया था, बट मैं काम में लगी हुई थी, मैंने चेक नहीं किया। उसके बाद मैं सो गई दोपहर में। जब मैं शाम को चार बजे उठी तो एकदम से मुझे दिमाग में आया कि मुझे चेक करना चाहिए। जब मैंने जैसे ही चेक किया तो मैंने देखा कि मुझे गूगल से आ चुका था वेरिफिकेशन का और सक्सेसफुल हो चुका था। तो गाइज मतलब पहली बार में सक्सेसफुल हो गया, ये बहुत अच्छी बात है। और देखिए जो मेरे हस्बैंड ने घर पे किया हुआ था उसी से हो गया। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मैं जो मैंने स्कैन करवाया था बाहर से, अगर वो वाला मैं अपलोड करती तो शायद मेरा नहीं होता। ये video बनाने का सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है, आप लोग डरो मत, आप लोग बस चलते चले जाओ। अगर कुछ गलत होता भी है, आप एक बार रिव्यू में भेजने से पहले आप खुद एक बार चेक करो, खुद सोचो कि मैंने क्या गलत किया है, किसी से पूछो मत। क्योंकि जब मैं वेरिफिकेशन के लिए भेजने वाली थी इस टाइम उस पर मैंने एक video बनाई थी, तो मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे इतना अच्छा सजेशन दिया था गाइस। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके साथ भी ऐसा हो, ठीक है ना, क्योंकि जब हम लोग मोनेटाइजेशन के लिए भेजते हैं तो किसी के पास भी इतना टाइम नहीं होता कि आपका पूरा चेक करके आपको बता सके, किसी के पास नहीं होता। अगर आप मुझसे बोलोगे तो शायद मेरे पास भी नहीं होगा। तो ये सब काम आप खुद ही करो, डरो मत, चलते चले जाओ, बिल्कुल सक्सेस होगे। और बस आईडी जो होती है उसको आपको स्कैन करके डालोगे तो आपको अच्छे से हो जाएगा गाइस। या और खुली रोशनी में डालो, खुली रोशनी में आप उसको स्कैन कर दो, या खुली रोशनी में आप उसकी अगर फोटो साफ आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है, स्कैन करके डालोगे तो और भी जल्दी हो जाएगा। तो गाइस मेरा यहाँ पे हो चुका है वेरिफिकेशन सक्सेसफुल। अब वेट है मुझे अपने पिन का, तो जब मेरा पिन आ जाएगा तब मैं आपके साथ में ज़रूर शेयर करूंगी। ये video आपको कितनी हेल्पफुल हुई प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा।
और मुझे सपोर्ट करिए गाइस, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, ताकि औरों के लिए भी थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाए, जितने भी नए यूट्यूबर्स हैं उनके लिए। और अगर मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ऑल पे ज़रूर क्लिक करना ताकि सारी ही video आपको मिले। video हो गया है लेंदी, तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव video के साथ में। तब तक के लिए thank you so much for watching, bye bye, take care.